हेलो गाईज तो हाजिर हूँ आपके लिए एक और कमाल की जवरदैस वीडियो लेके तो भाई आज हम देखने वाले हैं PUBG के टोप 5 फीचर्स जो कि गाईज हमें देखने को मिल जाएंगे हमारे अगले अपडेट में और अगर आप अपने टीमेट की वाज सुनना चाहते हो तो आपको यहाँ पर टीम का उप्सन देखने को मिल जाता है और अगर आप ओडियो को कलोजी करना चाहते हो तो गाईज आपको तीसरो उप्सन देखने को मिल जाता है लेकिन आने वाले अपडेट में आपको देखने को मिल जाएगा ये वाला उप्षन यानि कि गाईज अगर प्लेन के अंदर जो बंदे आपको ओल पे गालिया बगरा देते हैं तो भाई आप उनको रिपोर्ट कर पाओगे और गाईज ये उप्षन तब तक grocery गेगा जब तक आप प्लेन से जम्प नहीं कर देते यानि कि जैसे आप प्लेन से जम्प करोगे उसके बाद ये उप्षन गाईब हो जाएगा तो भाई यह option उन लोगों के लिए बुरा होने वाला है गाईज जो all के उपर गाली बगेरा देते थे तो गाईज अब कोई भी all के उपर गाली देगा तो भाई आप उसको report कर पाओगे तो गाईज जो हमारा अगला feature होने वाला है वो है हमारा soldier firing button यानि कि आपको अपने control के अंदर एक और button देखने को मिल जाएगा तो भाई आप जैसे इस button का use करोगे तो गाईज आपका जो player होगा वो side में आ जाएगा और भाई आपको इस तरीके से view मिलने वाला है और गाईज इस button की आपको sensitivity भी देखने को मिल जाएगी यानि कि आप इसकी sensitivity कम या जादा भी कर पाओगे और गाईज अगर आप इस button को hide करना चाहते हो यानि कि इस button को बंद करना चाहते हो तो भाई आप setting में आके इस button को बंद भी कर पाओगे तो चलिए गाईज अब देख लेते हैं हमारे एगले features को तो गाईज जो हमारा अगला feature से वो होने वाला है हमारे message box से related तो भाई अभी तक तो हमारे teammate मेच के अंदर message बगएरा करते थे तो गाईज उनका नाम सो होता था और साथी साथ उन्होंने जो लिखा है वो सो होता था लेकिन भाई इस update के बाद आपको 100 होने वाला है उसका number भी यानि कि आपका friend message करेगा तो भाई पहले उसका number दिखाएगा फिर उसका नाम दिखाएगा और उसके बाद दिखाएगा कि उसने क्या लिखाए तो गाई ये feature भी कमाल का होने वाला है अगर भाई आप भी किसी का message पढ़के बार बार check करते थे कितने number ने लिखाए तो गाई इस update के बाद आपकी ये problem दूर होने वाली है तो गाई जो हमारा अगला feature है वो हमारा in game like feature यानि कि गाई इसका use करके आप बंदों को game के अंदर भी like कर पाओगे अब भाई ये पता नहीं कि गाई आप enemy के लाइक कर पाओगे या फिर अपने teammate को लाइक कर सकते हो तो भाई जब ये हमारे global version के अंदर आ जाएगा तो guys हमें इसकी पूरी detail पता चल जाएगी और भाई जो हमारा आखरी feature होने वाला है guys वो काफी कमाल का feature होने वाला है तो भाई जब आप अपनी friend list के अंदर आओगे तो guys यहाँ पे आपको ओपर ये icon show करेगा और guys आप इस पे click करेगे तो भाई आपको यहाँ पे दिखाएगा free to team up और एक option दिखाएगा do not disturb और इसमें तीसरा option है stealth तो भाई इसमें जो free to team up है इसका use करके आप अपने friend के साथ match खेल पाओगे तो भाई अगर आप इसका use करोगे तो guys आप अपने friend को बता सकते होगे भाई मैं team up करने के लिए free हूँ और जो इसमें दूसरा option है वो है guys do not disturb तो भाई अगर आप अपने friend के साथ नहीं खेलना चाहते हो तो guys आप इसका use कर सकते हो do not disturb का लेकिन guys जो इसमें आखरी feature है stealth वाला तो भाई ये काफी कमाल का होने वाला है यानि कि guys अगर आप इसका use करोगे तो भाई आप अपने friend की friend list से गाइब हो जाओगे यानि कि guys अगर आप इसका use करोगे और आप online रहोगे तो भाई आपको आपका friend online नहीं देख पाएगा तो भाई अगर आपकी friend list में भी ऐसे बन दे जो guys आपको invitation भेज भेज के परेशान कर देते हैं तो guys इस option का use करके आप उनसे छुटकारा पा सकते हो तो भाई इस वीडियो में तो हमारे top 5 features रही थे जो कि हमें हमारे global version के अंदर आने वाले update में देखन को मिल जाएंगे और guys अगर beta version के अंदर और features नहीं एड होंगे तो guys वो features भी आपको जल्दी देखन को मिल जाएंगे तो इस वीडियो में पेश इतना ही था अगर वीडियो अच्छा लगा तो फ्लीज वीडियो को लाइक कर देना शेर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना और guys अगर आपको कुछ पूछ नहा हो तो भाई आप कमेंट में पूछ सकते हो तो मिलते है नेक्स वीडियो में बाई बाई